I think one of the tradition in medical college जो जनरली हम लोग कभी भी आ, कोई भी मेडिकल कॉलेजेस का सीनियर आपको बताएगा नहीं। थोड़ा सा ये फील होता है कि हम लोग मतलब काइंड ऑफ चीटेड हुआ है कि वो जो प्रिटेंड कर रहे हैं वो बंदा एक्चुअली हमारे ही बैच का नहीं है मेडिकल कॉलेजेस में, जो तो बोलना मना है, मगर फिर भी मुझे लगता है क्या वो आप लोग के साथ शेयर कर सकूँ। नमस्कार, मेरा नाम है doctor देवज्योति कौर। आज हाजिर हूँ आपके सामने मेरा doctor बनने से doctor बनाने तक की कहानी लेके। कर्नाटका के एक छोटे से गांव की लड़की है नेहा, जिसके पिता है किसान और वो पढ़ाई में कमज़ोर, जिसका 300 से ज़्यादा स्कोर कोई भी NEET एग्जाम्स में, NEET मॉक एग्जाम्स में नहीं आ रहा है। वो सोच रहा है क्या क्या करूं अभी। और एक ऐसे ही वेस्ट बंगाल की एक लड़की है जिसका नाम है प्राप्ति, जिनके पिता की आर्थिक स्थिति इतना खराब है कि वो सोच रहा है अभी क्या करना चाहिए और सोच रहा है क्या NEET एग्जाम्स के जो तैयारी है उसको डिसकंटिन्यू करने के लिए। ऐसे ही और एक बच्चे है ऋषिकेश, जो कोटा के नामी इंस्टीट्यूट से हार मान के आज डिप्रेशन में जा चुका है। आज ये तीनों बच्चे बहुत अच्छे मेडिकल कॉलेजेस में MBBS कर रहा है। ऐसे ही और एक बच्चे के बारे में आपको बता रहा हूं जो एशिया के oldest medical college, medical college Kolkata से पहले MBBS किया, उसके बाद NEET पीजी क्रैक किया और NEET पीजी करने के टाइम ही वो सोच लिया कि मुझे शिक्षक बनना है उसको। और आज पूरे देश को दस हजार से ज्यादा ऐसे ही नेहा, प्राप्ति और ऋषिकेश जैसे सक्सेसफुल फ्यूचर doctor दिया। मेरे कहानी स्टार्ट होते हैं वेस्ट बंगाल के बरहमपुर नाम के एक छोटे से शहर है मुर्शिदाबाद डिस्ट्रिक्ट का, वहाँ से। मेरे घर में मेरे मॉम डैड, मेरे भाई, मेरे दीदा और मेरा दादाजी था। दादाजी हमेशा मुझे बताते थे कि दुनिया में आपको ऐसे काम करना है जिसमें आप सारे दुनिया आपको फॉलो करे। तो यही चीज़ को मैं फॉलो करते हुए मैं आ, मेरा स्टडीज़ में बहुत फोकस किया एंड फोकस करने के साथ साथ मैंने डिसीजन बना लिया कि अब मुझे doctor बनना है। और इसी टाइम पे मैं जब सबसे पूछता था क्या कैसे doctor बनना है, क्या करना है, तो उस शहर में मुझे बहुत ऐसे लोग मिलते थे जो कि मुझे डिस्ट्रैक्टिंग इन्फॉर्मेशन देते थे। कभी बताते ये करना चाहिए तो दूसरा लोग मुझे बताते नहीं वो नहीं करना चाहिए। तब मैं कुछ अच्छे कोचिंग के बारे में ढूंढ रहा था और मुझे उस टाइम पे एक स्कॉलरशिप के एक ऑफ़र मिला और मैंने बरहमपुर शहर से कलकत्ता में शिफ्ट कर लिया।
कलकत्ता में आके मुझे बहुत चैलेंजेस फील हुआ, मतलब कलकत्ता में आके, क्योंकि मैं एक छोटे शहर से बिलोंग करता था, तो कलकत्ता में जब आया तो वहाँ पे जितने सारे बच्चे थे मेरे ही बैचमेट्स थे, तो उनका थोड़ा सा लाइफस्टाइल डिफरेंट कैटेगरी के था। तो थोड़ा सा वो लोग मुझे ताना देता था क्योंकि मैं छोटे शहर से आया हूँ, और जिसकी वजह से मुझे बहुत ही डिप्रेस्ड फील होता था एवं एंड एंड कभी-कभी तो मुझे बहुत डिमोटिवेट भी फील होता था। क्लास में जब जाता था तो मुझे लगता था मुझे कुछ बात करना चाहिए नहीं चाहिए, मुझे बहुत हेजिटेशन फील होता था। तो क्योंकि ये सब चीज़ थोड़ा सा, तो ये बुलिंग था मेरे मेरे लिए, ये बुलिंग था सिंपली स्पीकिंग, क्योंकि जब मुझे कंटिन्यूअसली लोग ताना दे रहा है क्या स्कॉलरशिप में आए हो तो मतलब मतलब इतना पढ़ाई कर रहे हो, तो वो लोग चाहते थे कि मैं पढ़ाई ना करूँ कलकत्ता में आकर। तो सब कुछ मैं रिकवर कर लिया, मेरा मेंटल स्ट्रेंथ मैं गेन किया, मैंने सोच लिया कि अब तो गो बैक करने का ऑप्शन कुछ है नहीं, तो इसी चीज़ को मुझे आगे लेके जाना है। तो यही चीज़ मैं आगे लेके गया और प्रिपरेशन को कंटिन्यू करते गया। मेरे टीचर्स जो थे उस टाइम पे, उन्होंने मुझे बहुत सपोर्ट की एंड जिस वजह से मैंने AIPMT में एंड मेडिकल एंट्रेंस एग्जाम में बहुत अच्छा रैंक किया और मुझे Medical College कोलकाता में एडमिशन मिल गया जनरल कैटेगरी में। बट एक मेरा बहुत ही दुख था उस टाइम पे कि मेरा दादाजी का उस टाइम में डेथ हो चुका था, और ये बात जब मुझे मालूम हुआ वो बहुत बाद में हुआ, क्योंकि जब मेरा मेडिकल एंट्रेंस का ही एग्ज़ाम जिस दिन पे था उसी के दो तीन दिन पहले मेरा दादाजी का डेथ हुआ था बरहमपुर में। तो मुझे कोई डिस्क्लोज नहीं किया था क्योंकि डेफिनेटली मेरा एग्ज़ाम के ऊपर एक इफेक्ट आएगा। मगर जब रिजल्ट आया, हम लोग का जनरली एग्जाम्स के बाद रिजल्ट के बीच में एक थर्टी डेज़ का गैप होता था, तो मैं थर्टी डेज़ बाद घर में लौटा तो एक बहुत ही, मैं घर लौट के मैं दादा दादाजी को ढूंढ रहा था, तो मैं देख रहा था मेरा जो ग्रैंडमा है वो रो रही है, क्योंकि मुझे तो फर्स्ट टाइम मालूम होने वाला है ना क्या वो नहीं है दुनिया में अभी। तो उस दिन मैंने बहुत रोया और सबसे बड़ा एक क्या बताऊँ, एक रिपेंट बताऊँ या फिर एक आ, दुख बताऊँ, जो भी है, क्या अभी तक शायद उनको मालूम ही नहीं हुआ क्या मैं doctor बन गया। जो उनका बचपन से जो चीज़ उन्होंने मुझे इंस्पायर किया कराया है क्या फ्यूचर में तुम्हें doctor बनना है, मुझे ट्रीटमेंट कराना है तो तुमसे ही कराना है, तो ये अभी तक उनको मैं बता नहीं पाया। तो ये मेरा दुख अभी भी है। और कहीं ना कहीं मेरे जो पेरेंट कंपनी है उसी का उसका भी नाम है दादाजी के नाम में ही है, इसीलिए तो मेरा जो ऑर्गेनाइजेशन है उसी का भी नाम दादाजी के नाम में ही है, क्योंकि उनका इच्छा था कि मैं doctor बनूं और आज उनके इच्छा को और भी एक्सपांड करके हम लोग doctor बना रहे हैं दुनिया में। और ऐसे नहीं कि सिर्फ हमारे स्टूडेंट बंगाल में है या इंडिया में है, विदेश में भी, नाइजीरिया में भी, यूए में भी इंडिया के बहुत सारे बच्चे जो रहते हैं वो PrepMed से क्लासेस करते हैं। उसके बाद मेरा कॉलेज लाइफ स्टार्ट होता है। तो कॉलेज लाइफ में मेरा जब फर्स्ट ईयर आया तो फर्स्ट ईयर में बहुत सारा घटना मेरे साथ घटा जो कि बहुत ही मेरे लिए इम्पोर्टेंट था। फर्स्ट तो था कॉलेज में इंट्रो। इंट्रो नाम के एक इवेंट होता है जो कि हॉस्टल लाइफ में बहुत रिमार्केबल होते हैं, और जहाँ पे हम लोग खुद को एक्सप्लेन करते हैं सीनियर के सामने में, हम लोग कौन है, कहाँ पे, कहाँ से आते हैं और बाकी सब चीज़। तो कुछ लोग उनको रैगिंग की तरह सोचते हैं, मगर मेरे ख्याल से वो रैगिंग नहीं है, वो जस्ट सेल्फ एक्सप्लेनेशन होते हैं, खुद के बारे में बोलना होते हैं। और वहाँ पे और एक बहुत अच्छा चीज़ है मेडिकल कॉलेजेस में जो तो बोलना मना है, मगर फिर भी मुझे लगता है क्या वो आप लोग के साथ शेयर कर सकूँ। वो है रिवील नाम के एक घटना होते हैं। रिवील होता है क्या सीनियर बैच से कोई एक हम लोग के बैचमेट की तरह प्रिटेंड करते हैं और वो आ, पूरे साल मतलब पहले एक मंथ जो होते हैं हम लोग के साथ ही आ, आ, बातचीत करते हैं, हम लोग से डेटा कलेक्ट करते हैं एंड उनके उसके बाद वो हम लोग का चेक करते हैं क्या जितने सारे लोग हम लोग एक ने आया, हम लोग आया फर्स्ट ईयर में, उनके उनमें यूनिटी कैसे है, हम लोग सीनियर्स के लिए कैसे बात कर रहे हैं, सीनियर्स के लिए क्या सोच रहे हैं, सोच कैसे है हम लोग का सीनियर के लिए, कॉलेज के बारे में क्या सोच है, हॉस्टल्स के बारे में क्या सोच है, और फिर ये सीनियर को पास करते थे वो। तो इसमें फाइनली एक दिन आता था जो ये चीज़ रिवील होता था कि वो जो प्रिटेंड कर रहे हैं वो बंदा एक्चुअली हमारे ही बैच का नहीं है, वो सीनियर है, वो जस्ट हम लोग से न्यूज़ लेने के लिए ये सब करता था। तो वो दिन बहुत ही आ, एक डिफरेंट काइंड ऑफ डेज होते हैं जिस दिन रिवील होता है, क्योंकि थोड़ा सा ये फील होता है कि हम लोग मतलब काइंड ऑफ चीटेड हुआ है, क्योंकि हम लोग से सारे इन्फॉर्मेशन पास हो चुका है। बट इनमें एक चीज़ बहुत अच्छा होता है क्या सारे जो हम लोग का बैचमेट था वो यूनाइटेड हो गए थे। क्या मतलब उनको मतलब क्योंकि सारे टाइम टू टाइम तो हम लोग को मालूम हो चुका था कि वो सारे इन्फॉर्मेशन सीनियर को पास करते थे, तो इसमें यूनिटी मिलता था। That is the best I think one of the tradition in medical college, जो जनरली हम लोग कभी भी आ, कोई भी मेडिकल कॉलेजेस का सीनियर आपको बताएगा नहीं। मैंने बताया इसलिए क्योंकि मुझे लगता है कि ये ऐसे एक चीज़ था जो कि Medical College का बहुत ही एक अच्छा स्टोरी है। जब मैं सेकेंड ईयर में था तब मुझे ऐसे लगा क्या एक doctor तो मैं बन गया, मगर मैं एक doctor बन के जब दस, दस doctor बनाऊंगा तो देश को और भी दस doctor मिलेगा जिसमें और भी पेशेंट का इलाज हो सकता है। तो मैं ऐसे भी मेरा टीचिंग का बहुत पैशन था, तो मैंने स्टार्ट कर दिया NEET का टीचिंग। और सेकेंड ईयर में सबसे पहले मेरा जो स्टूडेंट था उन्होंने MBBS क्रैक करके फर्स्ट ईयर में एडमिशन ले लिया। तो मुझे और भी ज़्यादा motivation मिल गया कि अब मुझे इसी जर्नी को कंटिन्यू करना है। तो मेरा सुबह में कॉलेज में ऐसे था कि मैं कॉलेज जाता था और शाम में पूरा NEET का कोचिंग कराता था। मेरे बहुत सारे फ्रेंड था कॉलेज का एंड हॉस्टल का, जो कि शाम में फिल्म देखने जाता था, पार्टी करता था, मगर मुझे तो वो सब बिल्कुल अच्छा नहीं लगता था। मुझे यही करना था कि पूरे इवनिंग में NEET का कोचिंग कराता था। ऐसे ही फाइनल ईयर आया और फाइनल ईयर के टाइम पे हम लोग का कॉलेज सिलेक्शंस जब हो रहा था, कॉलेज रिप्रेजेंटेटिव बोलते हैं, एक Medical College का ट्रेडिशन है कॉलेज इलेक्शन। तो वो कॉलेज इलेक्शन में ऐसे माहौल बन गया था क्या, मतलब मेरा इलेक्शन में नाम आया था, नॉमिनेट हुआ था मैंने, मेरा नाम नॉमिनेट हुआ था। तो सब लोग बता रहे थे कि, मतलब कुछ लोग बता रहे थे क्या इस साल में Debajyoti will not be selected, उसका वोट में, उसका चुनाव में उसका जीत नहीं होगा कॉलेज के इलेक्शन में। मगर मैंने लास्ट पूरा मंथ तक, इलेक्शन के पहले दिन तक भी मैंने काम करते गया मेरे बैच के लिए, और जब रिजल्ट आया मैं देखा क्या मेरा वोट सबसे ज़्यादा है। तो इनमें बहुत बड़ा, बहुत बड़ा एक मुझे लेसन मिला लाइफ में, क्या जब तक पूरे दुनिया भर लोग आपके अगेंस्ट में भी बात कर रहे हैं ना, तब भी आपके जो कॉन्फिडेंस है उसको आपको बरकरार रखना होगा। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लेसन मुझे आज तक भी ये लेसन मुझे काम में आता है और इसको मैं दिमाग में रखता हूँ और आगे अभी भी इसी को फॉलो करता हूँ मैं। अब जब फाइनल ईयर क्रॉस हो गया, मेरा मुझे MBBS पास हो गया, तो उस टाइम में मेरा हॉस्पिटल का सुबह में ड्यूटी होता था, फिर शाम में वही चीज़ MBBS का कोचिंग कराता था मैं, NEET का कोचिंग कराता था मैं। तो ऐसे ये कंटिन्यू होते गया। एक दिन एक बच्चे आके फिर से बताया, मैं एक कोचिंग इंस्टीट्यूट में तब मैं था और आ, उनका क्लास में ही बताया कि सर कोचिंग इंस्टीट्यूट में सर आ तो रहे हैं, मगर आप तो बहुत कुछ बता रहे हैं, आप अच्छे से पूरे चीज़ को मेंटरशिप भी कर रहे हैं, मगर सर मेरे बहुत सारे दोस्त ऐसे हैं जिनको जिनके कोचिंग इंस्टीट्यूट में ये सब नहीं मिल रहा है, क्योंकि पूरा जो एक्चुअल मेंटरशिप है, मतलब NEET में क्या पढ़ना चाहिए, क्या नहीं पढ़ना चाहिए, कहाँ से पढ़ना चाहिए, कौन से किताब नहीं पढ़ना चाहिए, कितना तक एंड है, कहाँ से शुरू करना चाहिए, ये सब जो प्रैक्टिकल ओरिएंटेड जो इन्फॉर्मेशन है उनको नहीं मिल रहा है। तब मैंने सोचा क्या ऐसे कुछ ऑर्गेनाइजेशन ओपन करना है जो कि सिर्फ और सिर्फ NEET के लिए तैयारी कराएगा, कोई दूसरे एग्जाम्स के लिए नहीं कराएगा। तब आते हैं PrepMed, तब आते हैं ऑर्गेनाइजेशन PrepMed। एंड PrepMed में हम लोग स्टार्ट किया था 10 बच्चे को लेके, आज तो 50,000 बच्चे के ऊपर हम लोग ने ऑलरेडी कोचिंग करा चुके हैं। तो मेन जो इम्पोर्टेंट है यहाँ पे, तब भी एक मेरे लाइफ में चैलेंजेस आया था कि अब सब लोग बता रहे थे कि NEET पीजी इस बंदे से तो क्रैक नहीं होगा, क्योंकि अभी तो एक तो इसका नया ऑर्गेनाइजेशन खुल गया, तो इसका ये दूसरे साइड से ये तो टीचर है, ठीक है, और ये हॉस्पिटल के भी ड्यूटी करते हैं। तब मुझे और एक चैलेंजेस फील हुआ कि अभी तो मुझे NEET क्रैक करना ही है। तो बहुत अच्छे से तैया-, मैं तैयारी करने के बारे में सोच लिया। मैं 3 मंथ पूरा लास्ट जो, जो NEET के पहले, NEET पीजी के पहले जो 3 मंथ होता था उसको बहुत अच्छे से तैयारी किया और फाइनली मुझे रैंक मिला, और जिसमें क्रैक करके मैं एक प्राइम जो NEET पीजी के ब्रांच है रेडियो डायग्नोसिस, उसमें मैं NEET पीजी करना स्टार्ट कर दिया। मेरा फाइनल मैसेज सबके लिए यही है, मैं एक छोटे से शहर में था, फिर कलकत्ता में आया और कलकत्ता में आकर के चैलेंजेस भी फेस किया। उसके बाद भी मैंने बहुत सारे चीज़, आ, MBBS क्रैक किया, NEET पीजी क्रैक किया। जब मैं कर सकता हूँ, मेरे ख्याल से दोस्तों आप लोग भी कर सकते हो, क्योंकि ये पूरा जितना आपके उम्र होता है ना, आपके लिए सिर्फ एक ही चीज़ इंपॉर्टेंट होता है, दैट इज़ मेंटल गेम। देखिए सक्सेस फेलियर दोनों ही आपके आएगा, ये दोनों ही आपके पा-, लाइफ के पार्ट है, बट इंपॉर्टेंट है आपके मेंटल गेम। जितना आपके उम्र होता है आपका पूरा चीज़ मेंटल गेम होते हैं, क्या how you are handling the success and how you are handling the failure. तो यही बताऊंगा, आप सिर्फ सफ़र को एंजॉय कीजिए, आगे बढ़ते रहिए, और जो भी सक्सेस या फेलियर जो भी आ रहा है उसको आप अच्छे से हैंडल कीजिए, बहुत मैच्योरली हैंडल कीजिए। डेफिनेटली आपके जो डेस्टिनेशन होगा आप एक दिन उसमें डेफिनेटली आप उसमें पहुंचोगे। Thank you josh talks NEET for sharing my story, because इस चैनल में मैंने ये देखा, इनके इस चैनल का मोटो बहुत क्लियर है। सारे इंडिया के जितने सारे NEET aspirants हैं, आप लोग इनको बहुत ही मोटिवेट कर रहे हो, और मुझे भी लगा क्या मेरे स्टोरी भी यहाँ पे शेयर करना चाहिए मुझे, ताकि एक भी बच्चा का भी मुझसे motivation मिलता है तो वही मेरे लिए बहुत खुशी की बात होगा। Thank you once again.